finance से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशंस अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है, Digital Payment App Paytm ने आज अपने Payment Gateway पर सभी तरह के फंड ट्रांसफर्स के लिए एक ही दिन के bank सेटलमेंट की फैसिलिटी शुरू करने की अनाउंसमेंट की है। Paytm के इस अनाउंसमेंट से business पार्टनर्स को पेमेंट रिसीव करने के सेम डे अपने बैंक अकाउंट्स में कभी भी फंड ट्रांसफर का सेटलमेंट करने में हेल्प मिलेगी। इसके लिए यूजर्स को अगले दिन का वेट नहीं करना पड़ेगा। Paytm की नई एक ही दिन की settlement facility उन बिजनेसेस को हेल्प करेगी जो डाउनस्ट्रीम पार्टनर्स को पेमेंट करने के लिए फंड की इमीडिएट अवेलेबिलिटी पर डिपेंडेंट है। इसमें e commerce companies, government institutions और इन्वेंट्री से जुड़े सभी business शामिल हैं। नेक्स्ट अपडेट है, Rane Brake Lining के शेयर्स में आज शानदार तेजी आई। इसकी वजह कंपनी की शेयर बायबैक की खबर है। कंपनी ने कहा कि 15 अक्टूबर को बोर्ड की मीटिंग में शेयर बायबैक प्लान पर विचार किया जाएगा। सुबह दस बजकर दस मिनट पर राणे ब्रेक के शेयर्स लगभग 19.3% की छलांग लगाकर 693.65 रुपीस के प्राइस पर पहुंच गए। सोमवार को ये शेयर 581.05 रुपीस के प्राइस पर बंद हुआ था। राणे ब्रेक ने मंडे इवनिंग स्टॉक एक्सचेंजेस को बायबैक प्रोग्राम के बारे में जानकारी दी थी। जून 2020 क्वार्टर में कंपनी को 6.9 करोड़ रुपीस का लॉस हुआ था, वहीं एक साल पहले 7.9 करोड़ रुपीस प्रॉफिट था। Company brake linings, disc pads और क्लच फेसिंग बनाती है। नेक्स्ट अपडेट है, Godrej Properties ने housing project के डेवलपमेंट के लिए Bengaluru में 15 एकड़ जमीन का टुकड़ा खरीदा है। गोदरेज ग्रुप के यूनिट Godrej Properties ने इस डील की वैल्यू का खुलासा नहीं किया है। कंपनी ने ये जानकारी भी नहीं दी है कि उसने ये जमीन किससे खरीदी है। कंपनी के अनुसार 15 एकड़ में फैले इस प्रोजेक्ट के तहत लगभग 16 lakh square feet marketable area develop किया जाएगा। इसमें डिफरेंट साइजेस के रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स होंगे। नेक्स्ट अपडेट है, Reliance Jio देश में 40 करोड़ कस्टमर्स का आंकड़ा पार करने वाली देश की पहली telecommunication service company बन गई है। टेलीकॉम रेगुलेटरी ट्राई द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार कंपनी ने जुलाई में 35 लाख नए कस्टमर्स जोड़े। रिपोर्ट के अनुसार देश में टोटल टेलीकॉम कस्टमर्स की संख्या जुलाई में बढ़कर 116.4 करोड़ हो गई है। जुलाई में ये संख्या 116 करोड़ थी। Telecom regulatory authority of India की फ्रेश रिपोर्ट के अनुसार जुलाई में मोबाइल फोन कनेक्शंस बढ़कर 114.4 करोड़ हो गए। जून में ये संख्या 114 करोड़ थी। इनमें अर्बन एरिया के 61.9 करोड़ और रूरल एरिया के 52.1 करोड़ कनेक्शंस थे। नेक्स्ट अपडेट है, Coronavirus vaccine को लेकर अमेरिका से बुरी खबर आई है। एस्ट्राजेनेका के बाद अब मेडिसिन प्रोडक्ट्स बनाने वाली American company Johnson and Johnson ने अपनी कोरोना vaccine के क्लिनिकल ट्रायल पर रोक लगा दी है।
ट्रायल में हिस्सा ले रहे एक शख्स को किसी तरह की अनजान बीमारी होने के बाद जॉनसन एंड जॉनसन ने कोरोना वैक्सीन का ट्रायल रोकने का फैसला किया है। आपको बता दें कि जॉनसन एंड जॉनसन ने अमेरिका में कोविड 19 वैक्सीन के क्लिनिकल ट्रायल के लिए एक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन सिस्टम शुरू किया था, जिसके माध्यम से 60,000 पेशेंट्स पर ट्रायल हो रहा था। नेक्स्ट अपडेट है, कल Share Market में शानदार लिस्टिंग के बाद आज के कारोबार में भी Mazagon Dock के शेयर्स में जोरदार तेजी देखने को मिली। फिलहाल Mazagon Dock के शेयर्स का प्राइस एनएसई पर 180 रुपीस से ज्यादा पहुंच गया है। सोमवार को यह शेयर अपने इशू प्राइस से 49% बढ़त पर लिस्ट हुआ था। हालांकि लिस्टिंग के बाद इस शेयर में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और कल इसने लगभग आधी बढ़त खो दी थी। ये आईपीओ 157 टाइम सब्सक्राइब हुआ था। इसका प्राइस बैंड 135 रुपीस टू 145 रुपीस था। इस आईपीओ से कंपनी ने लगभग 144 करोड़ रुपीस कलेक्ट किए थे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर आप किसी कंपनी के शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस करना बहुत जरूरी है और फंडामेंटल एनालिसिस को आसान बनाने के लिए हम आपके लिए लेकर आए हैं फंडामेंटल एनालिसिस कोर्स, जिसमें आप आसानी से किसी कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस करना सीख सकते हैं। साथ ही हमारे इस कोर्स पर आप 14 दिन का फ्री ट्रायल ले सकते हैं, यानी पहले सीखें और फिर पे करें। साथ ही आप सब्सक्रिप्शन को 14 दिन के अंदर कभी भी कैंसिल कर सकते हैं, इसमें आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। तो अब देर कैसी, कोर्स का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में अवेलेबल है। नेक्स्ट अपडेट है, चीन की इकोनॉमी अब कोरोना वायरस महामारी के इफेक्ट से उबरती दिख रही है। बॉर्डर टैक्स डिपार्टमेंट द्वारा जारी डेटा के अनुसार सितंबर में चीन का एक्सपोर्ट 9.9% बढ़कर 239.8 बिलियन डॉलर्स पर पहुंच गया। अगस्त में एक्सपोर्ट में 9.5% की ग्रोथ दर्ज हुई थी। इसी तरह सितंबर में इंपोर्ट 13.2% बढ़कर 202.8 बिलियन डॉलर्स पर पहुंच गया। अगस्त में चीन के इंपोर्ट में 2.1% की गिरावट आई थी। कोविड 19 महामारी की वजह से दुनिया भर की इकोनॉमी में लॉकडाउन लगाया गया था, लेकिन चीन की इकोनॉमी लॉकडाउन के बाद जल्दी खुल गई है, जिसका फायदा उसके एक्सपोर्टर्स को हो रहा है। स्पेशली मास्क और मेडिकल सप्लाईज के मामले में चीन के एक्सपोर्टर्स की चांदी है। नेक्स्ट अपडेट है, Pepper Content ने Series A Financing Round में 42 लाख डॉलर कलेक्ट किए हैं। कंटेंट मार्केट प्लेस स्टार्टअप के अनुसार उसने ये अमाउंट लाइट स्पीड इंडिया की लीडरशिप में अलग अलग इन्वेस्टर से कलेक्ट किया है। कंपनी के अनुसार इस फंड का इस्तेमाल वो नए कंटेंट कैटेगरीज जैसे वीडियो और ऑडियो के साथ साथ साउथ ईस्ट एशिया जैसे न्यू एरियाज में एंट्री के लिए करेगी। लाइट स्पीड इंडिया के अलावा कई मेजर एंजल इन्वेस्टर्स जैसे अनअकैडमी के गौरव मुंजाल, मितेन संपत, कैपारो ग्रुप के अखिल पॉल और सैप लैब्स इंडिया के फॉर्मर मैनेजिंग डायरेक्टर दिलीप खंडेलवाल ने कंपनी में इन्वेस्ट किया है। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू।